Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 6.2 से क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे। Add without using number line. Questions को ऐड करना है आपको और इनमें आपको बिना नंबर लाइन का यूज किए इनको एडिशन करना है। चलिए पार्ट से शुरू करते हैं। 11 प्लस माइनस सेवन। अब ये जो एडिशन है या सब्ट्रैक्शन है, इनके अंदर आपके भी जो रूल्स जो मैंने बताए हैं आपको इंट्रोडक्शन में, उनका इस्तेमाल होता है। पहला नंबर है यहाँ पे 11। 11 के आगे यहाँ पे प्लस और माइनस दो साइन टकरा रहे हैं, तो दो साइन का आपको एक साइन बनाना पड़ेगा। तो प्लस और माइनस माइनस होता है और ये सेवन का सेवन हो गया। अब एक नंबर प्लस और एक माइनस है, तो प्लस और माइनस माइनस हो जाता है, यानी कि ये सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। सिंपल सी बात है। 11 में से 7 जा रहा है तो 4 आ गया। साइन बड़े का आएगा, बड़ा नंबर यहाँ 11 है और उसका साइन प्लस है, प्लस लगाने की जरूरत होती नहीं है। बी पार्ट देखिए, बी के अंदर माइनस थर्टीन है। पहले मैं इनको ब्रैकेट से बाहर निकाल लेता हूँ, ये निकाल लिया। आगे दो साइन टकरा रहे हैं, प्लस और प्लस, तो जब एक जैसे साइन टकराते हैं तो प्लस ही बनता है और ये 18 हो गया। अब यहाँ देखोगे आप कि एक नंबर प्लस का है और एक माइनस का है, तो प्लस और माइनस के नंबर्स सब्ट्रैक्ट हो जाते हैं, क्योंकि प्लस और माइनस माइनस होता है। बड़े में से छोटा माइनस करेंगे तो 5 आएगा, 18 में से 13 माइनस किया तो 5 आया, और बड़ा नंबर 18 जो है प्लस का है तो ये प्लस का 5 होगा। सी पार्ट देखिए, ये माइनस का 10 है और यहाँ पे प्लस और प्लस टकरा रहे हैं तो प्लस और प्लस प्लस होगा, आगे 19 है। अब एक नंबर प्लस है और एक माइनस है, तो प्लस और माइनस माइनस होते हैं, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। 19 में से 10 जाएगा तो 9 आएगा। बड़ा नंबर प्लस का है क्योंकि, तो ये प्लस का ही 9 रहेगा। अगला नंबर देखिए, माइनस टू हंड्रेड फिफ्टी है और प्लस प्लस वन फिफ्टी है, तो दो साइन टकरा रहे हैं ना, तो प्लस और प्लस प्लस हो जाता है, फिर minus hundred fifty as it is copy कर दिया। अभी एक प्लस का नंबर है, एक माइनस का है, तो वही प्लस माइनस माइनस हो जाता है, यानी कि सब्ट्रैक्ट हो जाता है। बड़े में से छोटा माइनस करेंगे तो ये 100 आ जाएगा, 250 में से 150 माइनस करेंगे तो 100 आएगा, और क्योंकि बड़ा नंबर यहाँ पे माइनस का है तो ये आंसर माइनस का होगा। ये आपका ध्यान देने की बात है इसके। जब आप सब्ट्रैक्ट करते हैं तो जो आपका नंबर आता है ना, उसमें आपको वो साइन लगाना होता है जो नंबर बड़े नंबर का साइन होता है। यहाँ बड़ा नंबर 250 है, इसका साइन माइनस है, तो आंसर में माइनस लगाएंगे। ई पार्ट देखिए, 380 है माइनस का और प्लस माइनस 270, तो पहले नंबर का तो कुछ चेंज होगा नहीं, ये तो एज it is रहेगा। आगे प्लस और माइनस टकरा रहे हैं तो प्लस और माइनस अलग तरह के साइन है ना, तो माइनस बन जाएगा। प्लस माइनस माइनस होता है और नंबर 270।
अब ये नंबर भी माइनस का है, माइनस थ्री एट्टी, और ये भी माइनस का है, माइनस टू हंड्रेड सेवेंटी। तो माइनस माइनस प्लस हो जाते हैं, यानी कि ऐड, एक जैसे साइन के जो नंबर होते हैं वो ऐड हो जाते हैं। ऐड कर लेते हैं इनको, 380 और 270, ये ज़ीरो आ गया, 15 का 5 और ये 1 आ गया और ये 6 आ गया, तो 650 आएगा। और क्योंकि ये दोनों माइनस के हैं तो ये माइनस का ही तो 650 आएगा, तो ये माइनस लग गया। एफ पार्ट देखिए, माइनस टू हंड्रेड सेवनटीन, तो पहले मैं ऐसे ही लिख लेता हूँ इसको, आगे प्लस और माइनस है, प्लस माइनस मिलके माइनस बन जाता है, और ये 100। अब यहाँ भी सेम इसी तरह का हो रहा है, दोनों नंबर माइनस के हैं ना, तो सेम साइन के नंबर ऐड हो जाते हैं, दोनों को ऐड कर देंगे तो ये 317 आ जाएगा, और क्योंकि दोनों माइनस के ही हैं तो ये माइनस के ही तो 317 आ गए, ये इसका आंसर हो गया। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।